भव्य बंधु, अंतिम तीर्थेश भगवान महावीर स्वामी के इस पावन और पुनीत शासन में हम सभी विराजते हैं। तीर्थंकर जिनेंद्र की पीयूष देशना ही मनुष्यों हम सभी जीवों के कल्याण का साधन है। हर प्राणी जीवन जी रहा है, वो जीवन जी रहा है कि जीते जीते मर रहा है, कि मरते मरते जी रहा है, कि जीते जीते जी रहा है। विचार करना आप, बात अपनी है, खुद की है, दूसरे की नहीं है। जिन जिन जीवों को जीवन जीने की कला आती है वो ही आनंदमय जीवन जी पाते हैं। एक होता है जीवन जी लेना, पैदा हुए, युवा हुए, वृद्ध हुए, चले गए, ये सामान्य से जीवन जी लिया, वो तो सभी जी रहे हैं। एक होता है जीवन अंदर से जीना, और सरल भाषा में कहता हूं कि जीवित रहना और जीवन जीना दोनों में अंतर है। आप बात समझना मैं क्या बोलना चाहता हूं। अब प्रमित सागर जी, जीवन जीना और जीवित रहना दोनों में कितना अंतर है? सुमेरु और सरसों बराबर अंतर है। एक बार कोई व्यक्ति जीवन को प्राप्त हो गया है, आयु को प्राप्त हो गया, वो जीवित है। लेकिन अगर उसके पास जीवन जीने की कला नहीं है तो वो जीवित नहीं है, वो मृत के तुल्य ही है। बस इतना सा समझ में आ जाए तो जीवन आपका बेकार नहीं जाएगा, जीवन का आप उपयोग कर लोगे। आर जाओ, जीवन मिला है कि नहीं, कैसा जी रहे हो? 2021 के पहले का जीवन और 2021 के बाद का जीवन, कितना अंतर है? बहुत अंतर है, बहुत अंतर है। क्योंकि पहले जीवित रहते थे, अब जीवन का उद्देश्य है इसलिए जी रहे हो। जो आपका जीवन उद्देश्य रहित है वो तो गया काम से, किसी काम का नहीं है। कहते गुड फॉर नथिंग।
नीतिकार कहते हैं जो गली में घूमता है ना स्वान, उसके पास एक पूंछ होती है, होती कि नहीं? और एक उसी गली में घूमती गाय, उसके पास भी पूंछ होती है। लेकिन जो गाय की पूंछ है वो काम की है, मक्की भगाती है और भी काम करती है गाय की पूंछ। लेकिन स्वान की पूंछ किसी काम की नहीं होती, मक्खी भी नहीं भगा पाती वो। इसलिए जो लोग अपने जीवन में कोई उद्देश्य नहीं रखे हैं, जिनके जीवन का कोई प्रयोजन नहीं है, सच मान के चलना उनका जीवन उस स्वान की पूंछ के समान है। किसी काम की तो हो, किसी काम की तो हो। चुल्लक जी देर से भी जागे लेकिन जाग तो गए। कोई देर से भी जागे लेकिन जाग तो जाए। लेकिन कुछ ऐसे हैं कि जो चिमाए हैं। चिमाए समझते हो? नहीं समझते? जो सोने का बहाना कर रहे हैं, सो नहीं रहा। स्कूल के दिन याद करो आप, जिस दिन स्कूल नहीं जाना हो, मम्मी हमको नींद आ रही, हम नहीं जा रहे, हम सो रहे हैं, क्योंकि खेलने जाना था ना। और जैसे ही स्कूल का टाइम निकला, ऑटो वाला गया, 7:30 से 7:45 हुए, उठे, साइकिल निकाली, बैट निकाला, सीधा ग्राउंड। याद है? बहुत सारे बच्चे के अच्छा आइडिया दे दिया आपने। तो जो सो रहा है उसको उठा सकते हैं, जो सोने का बहाना कर रहा है उसको नहीं उठा सकते। जो जीवन जीने की कला सीखना चाहता है उसको ही सिखा सकते हैं, जो नहीं चाहता उसको क्या सिखाएंगे। कुछ लोग कुछ करना ही नहीं चाहते तो मिलेगा क्या? सहज सागर जी, सुना ना अभी आपने कि समय का उपयोग, अपन ने अपने मनुष्य पर्याय का उपयोग तो कर लिया, मुनि व्रत ले लिए, लेकिन उस समय का उपयोग किया कि नहीं जो मुनि व्रत के बाद मिला है। मुझे तो कई बार लगता है मनीष की 24 घंटे भी कम पड़ते हैं। रात के 10 बजे घड़ी दिखती है ना, अरे यार फिर दिन खत्म हो गया, मैं इतना अच्छा लिख रहा था, इतना अच्छा आनंद आ रहा था, चलो भैया अब सो। क्या कर सकते हैं, प्रकृति है, प्रकृति है, क्या कर सकते। लेकिन जो जीवन जीने की कला सीख लेता है वो 86,400 सेकंड होते हैं पर डे। हर दिन आपके पास 86,400 सेकंड होते हैं। उन सेकंडों में से आप सोते सोते भी कितने सेकंड जी रहे हो?
कितने सेकंड जी रहे हो वो जीवन है, बाकी सब तो वो स्वान की पूंछ के समान है, किसी काम का नहीं। पता यहां तक कहते हैं नीतिकार की दर्पण भाई, बिल्ली का जो मल होता है ना, वो भूत भगाने काम आता है। मैं नहीं कह रहा हूं, जैनाचार्य कह रहे हैं। उग्र आदित्याचार्य स्वामी कल्याणकारक ग्रंथ में लिखते हैं, जो बिल्ली का मल होता है ना, उसके धुआं देने से कई जाति के बिंतर भागते हैं। लेकिन जिसके जीवन में उद्देश्य नहीं है, कोई लक्ष्य नहीं है, बस वो जी रहा है, ऐसा जीव उस मल से भी गया बीता है। उद्देश्य क्या है आपकी लाइफ का, टारगेट क्या है? सुबह से उठ के पढ़ना, कॉलेज जाना है, स्कूल से आना, कॉलेज से आना, फिर सो जाना, ये कोई लाइफ का एम नहीं है। माँ सुबह से उठ के खाना बनाना, बर्तन धोना, ये कोई लाइफ का उद्देश्य नहीं, ये हिस्सा है, इसको नकारना नहीं, ये आपके जीवन का हिस्सा है, ये उद्देश्य नहीं है। उद्देश्य तो कुछ और है, उद्देश्य है जीवन जीना, जीवित रहना उद्देश्य नहीं है। शुभम बेटा, हमारे साथ होना तो एक एक मिनट का आनंद है। कपड़े कौन धोता है आपके? बोलो, खुद धोते हो। शादी हो गई तो बोलो ना, शादी हो गई तो पत्नी धोएगी। अरे भाई, कपड़े धोना और खाना ही तो खाना है, एक भाई लगा लेना। सुख से जीवन तो जियोगे, सुकून से। आप लोगों से कहना है, जीवन तो जीना है ना, धन आदि की आवश्यकता है ना, कोई बात नहीं, जितना है उतने में संतुष्ट रहना, कहां कचरे में डलना है। जीवित रहना और जीवन जीने में अंतर है। अब आप बताओ मुझसे कि कितने लोग जीवन जी रहे हैं और कितने लोग जी रहे हैं, जीवित हैं। और एक 24 घंटे के समय में अपनी इस पूरी आयु में आपने कितना समय जीवित रहने के लिए निकाल लिया और कितना समय जीवन जीने के लिए निकाला। मेरा तो यही मानना है, जो जिंदगी गुरु के साथ बीती है वो जिंदगी है, जो वक्त गुरु के साथ बीता है, जो वक्त गुरु के साथ बीता है वो जिंदगी है, और जो गुरु के साथ नहीं बीती वो उम्र है। कितनी उम्र निकाल दी, कितनी जिंदगी निकाल दी, सोचो। जीतो, जीवित कितना हो, जीवित रहे कितना समय हो, और जीना कितने दिन जिया है, जीवन कितने दिन जिया है बताओ। 24 घंटे में से बताओ ना। सब सोच में पड़ गए, बोले महाराज जी हमारा घर, हमारा व्यापार, हमारा परिवार, पैसा आपने सब जीरो कर दिया एक मिनट में। तो सहज सागर जी कितना जीवन जिया है, कितना जीवन जीवित रहते निकाल दिया। छुल्लक जी आप तो अनुभवी हो, आप ही बता दो। वो कह रहे हैं कि अभी एक महीने की जिंदगी है, जो पिछले दिनों का आनंद है वो कई अनंत गुना है जो बीत चुके वर्ष हैं। भगवान ऋषभ देव की 84 लाख पूर्व की आयु थी, 83 लाख पूर्व वो जीवित रहे, 1 लाख पूर्व उन्होंने जीवन जिया। जितना आपने अपने लिए जिया है, धर्म के लिए जिया है, अपनों के लिए जिया है, वो तो जीवन है, बाकी सब तो गया। अनुज कल रोटी खाई थी कि बाटी खाई थी? रोटी खाई थी। रोटी छोड़ आए। रोटी कहाँ है जो कल खाई थी? कहाँ है बताओ? इतने मेहनत से कमाया, इतने मेहनत से खाया, झटके में छोड़ा है। लेके आओ। नहीं लाएगा कोई, लेने नहीं जाएगा, उसको उठाने कोई नहीं जाएगा। लेकिन फिर रोटी खाना व्यर्थ हो गया ना? नहीं नहीं, रोटी खाना व्यर्थ नहीं हुआ। जितने समय रोटी का टुकड़ा पेट में रहा, उससे आपके शरीर को शक्ति मिलती रही, उससे सारा काम चलता रहा। समझ गए? तो जितना समय रोटी ने आपको ताकत दी, बस उतने समय काम की है। एक रोटी को बनाने में 6 महीने से अधिक समय लगता है। कितना ज्यादा हो गया महाराज जी? अरे जब बीज जाता है और वहां से आपके घर तक आता है, 6 महीने लग जाते हैं। रोटी तवे पर आ गई, सिक गई, डिब्बे में आ गई, आपके टिफिन में आ गई, आपने दाल सब्जी लगा ली, मुख में रख ली, वहां तक कोई आनंद ही नहीं है। रोटी का प्रयोजन तब है जब वो अंदर चली जाए। लेकिन अंदर जाना अकेला भी प्रयोजन नहीं है, वो पचेगी तब वो अपना काम करेगी। चालू कर दो भैया, जीवित रहना तो चल ही रहा है, जीवन जीना और चालू कर दो। ये तब जी पाओगे जब आपके पास जीवन जीने की कला होगी। जीवन जीने की कला है। कपड़े तो मैचिंग के पहनते नहीं बनता, आप जीवन जीने की क्या कला सीखोगे? जीवन जीने की कला है। अगर जीवन जीने की कला होती तो आपके भोजन आदि में सात्विकता होती, आपकी भाषण आदि में सात्विकता होती। जीवन जीने की कला नहीं है। अब प्रमित सागर जी, जीवन जीने की कला होना चाहिए अपने पास।
जो दयाविहीन है, गुणविहीन है, नीति विहीन है, धर्म विहीन है, बुद्धि विहीन है, धैर्य विहीन है, ऐसे लोग कोई जीवन जीने की कला नहीं सीख सकते। जिनके पास गुण है, धर्म है, नीति है, दया है, विशुद्धि है, ऐसे लोग ही जीवन जीने की कला सीख सकते हैं। आपकी भाषा में बोलते हैं इसको दर्पण भैया, इन शॉर्ट एडिकेट्स। क्या बोल रहे हैं? एडिकेट्स तो होना चाहिए, क्या खा रहे हैं और कहां जा रहे हैं। एक जीव मुनिराज बन गया और अपने आचार्य श्री के जीवन की घटना है। आचार्य श्री को आचार्य विराग सागर जी ने कहा कि जितने शिष्य हैं इनको आप 5 समिति या 5 महाव्रत सिखाइए मूलाचार से। तो उन्होंने कहा कि प्रासुक भूमि में शौच आदि करना चाहिए या फिर जली भूमि में करना चाहिए। तो एक महाराज गए और मंदिर की छत पे कराए। सुनना ध्यान से, एडिकेट्स चुल्लक जी, मंदिर की छत पे ही कराए वो तो। जब डांट पड़ी किसने किया, भाई मंदिर की छत को क्यों असूची कर रहे हो, निश्चित स्थान तो बने। बोले वो प्रासुक था, महाराज जी ने पढ़ाया था। तो आचार्य जी कहते भैया तुमने की कैसे, वहीं बैठ गए कमरे में, कैसे करी? बोले उन्होंने कमरे में ही, गुरु के कक्ष में ही मल का विसर्जन कर दिया। ये क्या वो कोई एडिकेट्स है? ये ऐसे लोग ज्यादा दिन तक स्थिर नहीं रह पाते, मानसिक विक्षिप्त हैं। सुन रहे हैं सागर जी? अपनी बुद्धि भी तो लगाना चाहिए ना व्यक्ति को। एडिकेट्स हैं। आप भी आहार लेने जाते हो तो एडिकेट से लेते हो। जितना हम आहार लेते हैं ना सुबह, हम नहीं गिराते, ये श्रावक गिराते हैं। चम्मच लेना, चम्मच देना, यहाँ घुसेड़ना, वहां रखना, धक्का करना, सामग्री गिरती है। अगर गिरती तो उतनी दूर हम क्यों गिराते हैं? हम कैसे फेंकेंगे पपीता वहां? वो आपने गिराया है। बाहर वाला सोचता है कि महाराज जी कितना गंदा करके चले गए। आहार देने का भी एडिकेट्स हो, आहार लेने का भी एडिकेट्स हो। पात्र इसलिए लगाते हैं कि आपके द्वारा चीज नीचे गिरे। और एक बार देखो, साधुओं को ध्यान रखना चाहिए, अंजलि पूरी लबालब भर के लेंगे सो गिरेगा। थोड़ा आप अंजलि से हल्का सा कम लोगे तो गिरेगा नहीं, और थोड़ा कम लोगे तो हाथों से भी रिसेगा नहीं।
ये आहार लेने का एडिकेट, आप लोगों को भी रोटी मिलती है थाली में, उसका भी तो एडिकेट होता है। कम से कम रोटी को रोटी मान के तो खाओ, उसके हिस्से कर लो, उसके विभाग कर लो, टुकड़े कर लो, और एक बार उसका देख लो और खा लो। देख के तो कम से कम खाओ। गाय भी घास सूंघ के खाती है भैया। पता आपको यहाँ पर मंदिर के पीछे सुबह सुबह लोग आते हैं गाय को घास खिलाने के लिए, वो घास बेचते हैं, समझना आपको वो। लेकिन वो जो गाय होती है वहीं खड़ी रहती है, वो वाली घास खाती है। 2-3 प्लॉट छोड़ के और भी जगह घास लगी, वो नहीं खाती। क्यों नहीं खाती? उसको पता है कि वो जंगली है। गाय को पता है कि कैसे खाना है और क्या खाना है, इंसान को नहीं पता कि कैसे खाना और क्या खाना है। दर्पण भी आजकल एक वाइट सॉस आया है, ट्रांसपेरेंट। मुझे किसने बताया? होटल वाले ने बताया, सैंपल दिखाया, वो वीडियो बना के लाया कि आज का इंसान क्या खा रहा है। 4 दिन पुरानी सब्जी जो सड़ चुकी थी, जिसमें फफूंद लग चुकी थी, आ जाओ खा ले बेटा फास्ट फूड, तुम डॉक्टर हो, तुम खाओगे कैसे? सुनो, उसने वीडियो बना करके लाया, पूरी फफूंद उसने हटाई, किसकी? सड़ी हुई सब्जी की पूरी फफूंद हटाई, और एक चम्मच उसने वो सॉस डाल करके पूरी सब्जी में घुमा दिया। 10 मिनट बाद उसने वही सब्जी हल्की सी गर्म करके किसी को खिलाई। बोले क्या सब्जी खिलाई दोस्त से, उसका दोस्त कह रहा है यार क्या सब्जी खिलाई तूने, ऐसी सब्जी जिंदगी में नहीं खाई। वो सब्जी यहां तक तो अच्छी लगी, पेट में जब जाएगी तो फूड पॉइजनिंग करेगी कि नहीं करेगी? क्यों करेगी? क्योंकि वो अयोग्य है। मतलब गाय को पता है कि क्या खाना है, चिड़िया को पता है कि क्या खाना है, उसके योग्य क्या है, इंसान को नहीं पता कि क्या खाना है। यही तो जीवन जीने की कला है, कैसे खाना है, कैसे उठना है, कैसे बैठना है, कैसे बोलना है। कल मैंने कहा था ना कि बोलना सीखना चाहिए। अरे आपसे कोई बड़ा भी है, नासमझ भी हो तो अच्छे से बात करना चाहिए। कई लोग चौके में भी ऐसे बदसलूकी करते हैं, मुझे लगता है कि भैया हम ही चले जाते हैं। और जो लोग आहार देने भी जाते हैं उनको भी कम से कम किसी के यहाँ गए हैं तो अच्छे से बात तो करना चाहिए। दादागिरी करते, कब्जे ही कर लेते हैं, क्या बना है, कहाँ क्या रखा है। अरे जो लोग गुरुओं को आहार देने जाते हैं उनको किसी के चौके में जाने का अधिकार नहीं। आहार देने की अनुमति दी है ना, अंदर परेशान करने की अनुमति नहीं दी। अंदर चले जाएंगे, सब डिस्टर्ब कर देंगे, बेचारा पागल हो जाएगा, भूल ही जाएगा कि क्या आया, हमने क्या बनाया है।
आप लोग चौका लगाते हो ना, आप लोगों को स्ट्रिक्ट रहना चाहिए। कोई भी आते हैं बाहर से, चाहे आहार कराने आए, आहार देने आए, आप हमारे किचन के बाहर रहिए, क्या सामग्री चाहिए बताइए, हम लाके देते हैं। थोड़ा स्पीड से करना, महाराज जी की अंजलि खाली भी ना रह जाए। और अगर चौके वाले से नहीं बनता है तो जो जा रहे हैं वो समझदार बने, लेकिन किसी को चौके में नहीं जाना चाहिए। अप्रमेय सागर जी, आपका क्या कहना है? चौके में वो चले जाते हैं, बेचारे डिस्टर्ब हो जाते हैं। एडिकेट सीखो, आहार देने का भी एडिकेट सीख लो। आप चौके के अंदर ना जाएं, उनसे जो भी एक समझदार या जो एक्टिव लेडी हो उसको बोल दें कि ये फटाफट लेके आते जाए, फिर वो भगा देगा कभी तो कैसा लगेगा। अभी भीलवाड़ा में एक अम्मा को भगा दिया चौके से, वो बहुत उचकती थी वो, मतलब उनको लगता था कि बस अन्नपूर्णा वही है, उनके हाथ लगे बिना स्वाद नहीं आएगा। तो जिसके चौके में आहार हुए उन्होंने बोल दिया कि आपसे हाथ जोड़ के विनती है, या तो शांति से खड़े रहे या चले जाएं। तो बेचारा मुंह बना करके वो अम्मा चली गई। क्या हो गया? हो गई, कट गई, कट गई, क्या रह गया तुम्हारा? अगर कोई पीठ पीछे भी कह रहा है तो कट गई कि नहीं कटी? तो अपन बुद्धि से काम करें, ऐसा नहीं कि आहार नहीं दें, आहार तो दें, अपन उसका तरीका बदले ना। आप चौके में जाओ तो उनसे पूछ लो, आपके चौके में आहार दे सकते हैं क्या? अभी सबसे पहले आप ये तीन चीजें ले आई क्योंकि ये सबसे पहले चलती है, फिर धीरे धीरे सभी चीजें आती रहेंगी क्रम क्रम से। ये अप्रमेय सागर जी, ये तो कला आहार देने की है। क्यों भगाए कोई कभी तुम्हें? देखो मैं आपको बताऊं, मैं ब्रह्मचारी था और मैं आहार देने जाता था। आहार के बाद जितने अच्छे से महाराज के आहार होते थे उससे कई गुना अच्छे हैं वो हमें बैठा के कराते थे। बुद्धि से जाकर के पहले पूजन हो गया, जो एक समझदार लेडी थी उनको बुलाया कि आप थाली दिखाइए, एक दाल, एक सब्जी और रोटी, इसमें नमक डाल करके अपन ने शोधन करके रख ली, अब वो सामग्री लाते रहेंगे। स्ट्रिक्ट रह करके सबसे आहार दिला दिए, स्ट्रिक्ट रह करके। फिर उसके बाद जब मीठे की बारी आई, जब तक तो बाहर के लोग चले गए, बाहर के जो लोग आए उनको एक एक चिप्स दो और जाओ, एक एक सामान पकड़ो और जाओ। और जो कोई बाहर से ही आए हैं, यात्री हैं, उनको आहार दिला दो, उनसे बोलना भी आपने दे लिए ना, अब आप रुकिए। अब कोई बाहर से यात्री आया है कोटा के बाहर, तो उसको मौका ज्यादा दिए क्योंकि बेचारा एक दिन के लिए आया है, आप तो कल भी दे लेंगे। फिर धीरे से सुनते जाना ध्यान से, फिर धीरे से जो चौके के हैं, महाराज के सामने 6 लोग खड़े हो सकते हैं, 7 लोग, 4 लोग चौके के खड़े करो, 3 बाहर के, बाहर वालों को बदलते जाओ, चौके वाले को खड़े रहने। इसके बाद जब मीठे की बारी आए तो जो गृह स्वामी है उसको बुलाओ, गुरुजी से निवेदन करो, गुरुजी ये घर के मालिक हैं, इन्होंने सुबह से मेहनत की है, इनका तो बनता है। और बढ़िया उनसे जिन्होंने बनाया है वो 4 बार भी आहार दे लेना तो खुश रहते हैं। और इतना खुश हो गए, फिर उसके बाद महाराज गए अपनी पूरी व्यवस्था। फिर वो कहते भैया जी आज आपने क्या आहार कराए हैं, मजा आ गया भैया जी, आनंद आ गया, आप बैठो। फिर अपनी खातिरदारी होती है। और जहां तुमने तेज आवाज में बात करी वो सोचते कहाँ से भैया जी आ गए, ये भी तो जाए यहाँ से। जैसे ही महाराज जी गए वो भी सब मंदिर चले गए, तो चलो तुम भी चलो हमारे साथ। कला, कला, हर चीज की एक कला है, हर चीज की एक कला है, उसमें निपुण बने। अब परमेश्वर सागर जी आपने भी तो आहार दिए नहीं दिए, क्या कर सकते हैं, लेकिन अपन बता सकते हैं, बचा नहीं सकते।
झेलना पड़ेगा,
क्या करना पड़ेगा?
झेलना ही पड़ेगा।
नहीं, नीतिकार ऐसा नहीं करते।
मानते ही नहीं क्या
सामने वाला नहीं मानता तो वो मान जाते। अगर कोई नहीं माने, आप समझदार हो जाएं। मैं तो यही करता हूं, जो बाहर से देने आते हैं ना, वो बार बार देते तो उनसे लेता ही नहीं हूं।
हम ऐसे करते हैं।
जो प्रतिदिन आप लोग आहार देने जाते हैं ना, जैसे हार जाओ, अपना कर्तव्य बनता है कि आहार कराएं। फिर जब सब चलेगा तो फिर अपन तो राजा ही। जो बार बार देते ना, जो साथ में जाते मैं उनसे लेता ही नहीं हूँ बस। और धीरे से समझ जाते भैया पलटाओ, नहीं तो महाराज लेंगे नहीं। क्यों? देखो सबकी परिस्थितियां समझना चाहिए। एक जगह तो मैंने दृश्य देखा भैया, चौकी वाले ने सभी चीजें बनाई थी, लेकिन जो बाहर से आए थे उन्होंने अपनी दुकान लगाई और पूरा आहार करा के चले गए। आप सुनना, ओ भैया मेरे तो मन में आ गया कि सबक तो सिखाना चाहिए। तो जिसने किया था उसके यहाँ जिस दिन मेरे आहार हुए, मैं पहले से बोल के रखा था कि इसके यहाँ आहार होंगे तो इसके चौके का मत चलाना। वो क्या भैया हमारे चौके का? बोले नहीं, तुमने भी तो बहुत दूसरों के यहाँ जाके अपना चलाया, तुम रुको, अब तुम हमने जो बनाया ना वो चलेगा, तुमने जो बनाया वो तुम खाओ।
सही, बहुत अच्छा।
तो भाई सहज सागर जी की भाषा में बोलते तो 14 नंबर का नट है तो 14 नंबर का पाना होना चाहिए। समझ गए? हाँ, क्रोध नहीं, भाषा को खराब नहीं करना, मन अच्छा रखना, अशुद्धि नहीं करना। मन शुद्धि नहीं हुई तो आहार कैसे लेंगे महाराज? मन खराब नहीं करना, व्यवस्था वैसी बनाओ जिसमें सब खुश रहे। बताऊं कैसे? अब प्रमित सागर जी, हर चीज का उपाय, दुनिया में से कोई समस्या नहीं जिसका उपाय ना हो।
ऐसा सुन के जाना बंद कर देता।
निकालो तो जाना बंद कर दे, उसकी अज्ञानता है, मत जाए।
समझदार होगा, जो गुरुजी ने बोली व्यवस्था उससे काम करेगा। जो ना समझ होगा, बोलेगा मैं तो जाऊं नहीं, ठीक है भैया अच्छा है। कुछ लोगों का होना जरूरी है, कुछ लोगों का नहीं होना जरूरी है। अच्छा है, ठीक है भैया। देखो मेरा सोचना है कि बार बार दुखी रहने की अपेक्षा से एक बार भरपूर दुखी हो लो। शादी हुई किसी की, अनुज, एक की शादी हुई कोटा में, अब किसी का नाम नहीं लेते। अब वो रात को लेटा था, पत्नी भी लेटी थी। पत्नी बोलती है क्यों प्रिय, आदमी को झटके से मरना चाहिए कि एक साथ? पति पूछता है पत्नी से, क्या पूछता है, क्यों प्रिय, आदमी को झटके से मरना चाहिए कि धीरे धीरे? तो पत्नी कहती जब मरना ही है तो फिर झटके में ही मरना चाहिए ताकि तकलीफ कम हो। तो बोले दूसरा पैर और रख दो। समझ गए आप? समझ गए? अब आप लोगों का अनुभव है तो हमको ज्यादा हमको है नहीं। आगे चलते हैं जीवन जीने। ये तो एक क्रिया है, ऐसी प्रत्येक दिन की आपकी हजारों लाखों क्रियाएं हैं। घर की क्रियाएं, व्यापार की क्रियाएं, बच्चों के स्कूल की क्रियाएं, उन सबको करने की कला सीखो। कुछ को अपन आज समझ लेते हैं, कुछ को कल समझ लेंगे। सबसे पहली बात जीवन जीने की कला के लिए कि अपने रिश्तेदारों के प्रति उदार रहें। जितने एरियाज कवर कर सकते हैं अपन कवर करेंगे। क्या जो आपके संबंधी हैं, रिलेटिव्स हैं, इनके प्रति उदार रहें। उदार, दिल छोटा करके ना जी। खासकर अपनी संतान के प्रति तो उदार रहें। क्यों जस, कम से कम पिता को अपने संतान के प्रति तो उदार रहना चाहिए, अपने रिश्तेदारों के प्रति तो उदार रहना चाहिए। कैसे कैसे महाराज जी, कैसे? सुनो कैसे। नाना आ गए तो सब मीठा नमकीन खोल दिया और आर्जव आया सो बोले वो जो परसों मिठाई आई थी ना वो दे दो मम्मी, खत्म भी हो जाएगी। उदार तो रहना सीखो, उदार रहना सीखो। परस्पर में अपने संबंधियों के प्रति उदार रहना सीखो। किसी रिश्तेदार ने फोन किया, क्यों आप महाराज जी के पास जा रहे हो क्या? और आप जा रहे थे? नहीं नहीं हम नहीं जा रहे। क्यों? अरे अपन कार में चार लोग अच्छे फैल के चलेंगे, अब वो दो और बैठ जाएंगे, घुस घुस के बैठना पड़ेगा। अरे तुमको रामगंज मंडी, कौन सा मंडी था? रामपुरा है? रामपुरा से यहां तक आना था, दो चार को और बैठा लाते भैया, क्या चला जाता? बोले नहीं नहीं भैया हम तो दिक्कत है भैया। कहाँ जा रहे हैं? जहाजपुर जा रहे। जगह है गाड़ी में भैया आपकी? नहीं नहीं वो सामान बहुत सारा है।
सामान बहुत सारा है। अब वो आ गया, भाई तुम्हारी गाड़ी में 4 तो बैठ रहे हैं, नहीं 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 अभी रिश्तेदार 2 दोस्त और आ रहे हैं। दोस्त को फोन लगाया, भाई तू जल्दी आ जा, आगे उतर जाना, भली बैठ जा भी। क्या मायाचारी, क्या झूठ की दुनिया। रिश्तेदारों के प्रति उदार रहें। उदारता सीखना हो राम से सीखना चाहिए, उदारता सीखना हो गुरुओं से सीखना चाहिए। राम, जब मैंने कल कथा सुनाई थी ना कि विभीषण आ गया, राम ने आधी जगह दे दी और राम ने कह दिया कि मैं आपको लंका का अधिपति बनाऊंगा, राजा बनाऊंगा। पीछे से मंत्री कहता है, राजन हे राम, अनर्थ हो गया, एक वचन आपके पिता ने दिया था तो आपको वनवास हो गया और एक वचन आपने दे दिया, अब क्या होगा? बोले क्यों क्या हो गया? बोले अगर अभी अपन ने दूत भेजा है और रावण मान गया तो क्या करेंगे, कहां का राज दोगे? राम कहते हैं मैं विभीषण को अयोध्या का राज दूंगा। ये राम की उदारता है। आपके पास कितनी उदारता है? परस्पर में रिश्तेदार के प्रति कितनी उदारता है? कोई आपको पता है कि आपका रिश्तेदार फाइनेंशियली वीक है, आर्थिक परिस्थिति उसकी कमजोर है, अरे कुछ नहीं तो उसके यहाँ साल भर का राशन पानी ही भिजवा दो। तुम मत भिजवाओ, डायरेक्ट मत भिजवाओ, इनडायरेक्ट भिजवा दो। उदार होना चाहिए। जयपुर के दीवान अमरचंद उदारता में दिगंबर जैन थे और उदारता में सर्वश्रेष्ठ थे। रात को 12 बजे निकलते थे, 10 बजे पूरे नगर का भ्रमण करते थे, कोई गरीब मिल जाए उसकी रक्षा के लिए, सेवा के लिए। धीरे से उन्होंने देखा एक घर के बाहर बच्चा रो रहा था। माँ से कहता, माँ भूख लगी है, भूख लगी है। माँ कहती, बेटा अब कल ही खिलाऊंगी, आज तो मजदूरी नहीं मिली। वो देखते हैं, ओहो ऐसे गरीब लोग भी हमारे जयपुर में हैं। घर गए, एक 2-3 बोरे भर के उन्होंने धान इकट्ठा किया। उस धान के अंदर उन्होंने एक पैकेट रख दिया खजाने का, सोने के सिक्के की, इसका जीवन यापन चलता रहे, रख दिया और उसके घर के बाहर छुड़वा दिया। सुबह वो देखती, चलो भैया अपन को धान्य मिल गया, काम तो चलेगा। जब उसने खोला, उसको धोए, तो उसमें एक सोने की थैली भी निकली, सोने के सिक्के से भरी थैली। वो तो घबरा गई, बोले भी अपन गरीब है, लोग चोरी का इल्जाम लगाएंगे। वो गई राजा के पास, राजन कोई व्यक्ति मेरे यहाँ धान्य छोड़ गया और ये सोने के सिक्के इसमें मेरे नहीं है, ये आप जिसके हों उसको दिलवा दीजिए। राजा कहता है कोई और नहीं, ये अमरचंद दीवान का ही काम है। उसको देखते हैं, वो मुंडी नीचे कर लेते हैं।
समझे क्या? उदारता होना चाहिए। कम से कम अपने रिश्तेदारों के प्रति तो उदार रहो, आपके प्रति प्रीति बढ़ेगी, प्रभुत्व बढ़ेगा, वो आपकी बातों को मानेंगे, आपके प्रति सौहार्द रखेंगे। उदार तो रहो। एक छोटे भाई के घर में तकलीफ हो गई और बड़ा भाई उसका क्या कहता है, देख भाई मेरे पास समय तो है नहीं, तो उसके बेटे से कहता है 10,000 रुपये ले ले, तू जांच करा के आ जा। डॉक्टर ने कह दिया कि बहुत गंभीर बीमारी है, 20 लाख रुपए इलाज में रखेंगे, बचेगा कि नहीं बचेगा पता नहीं। अब उसको मालूम चल गया तो वो सोचता है भगवान जी बच जाए, ये चला गया तो उसके बच्चे और संभालना पड़ेंगे। गया 50,000 रुपये दे के आया, बोले बेटा तुम रुको, कोई सेवा करो पिताजी की, पैसे रखो। धीरे से कहता है कि पैसे नहीं चाहिए, आप रुक जाइए ना, मैं तो छोटा सा हूं। बोले नहीं मेरा तो बिजी हूं, दुकान चल रही है। 4 दिन तुम्हारी दुकान अगर मंगल भी रह जाती तो क्या जाता, एक जीव तो बच जाता। उदार रहना सीखे। मैंने अपनी आंख में से एक दृश्य देखा और उस दिन समझ में आया कि उदारता क्या होती है। हमारे घर के बाजू में गली थी, दर्पण भी पतली सी गली थी। वो जो छुट्टियों के दिन बाहर हाट बाजार नहीं लगाते, कपड़े बेचते हैं पुराने सेकेंड हैंड बर्तन बेचते हैं, तो दुकान लगा के बैठे थे और एक छोटा सा बच्चा 3 साल का गली में दौड़ रहा था, खेल रहा था। दो बैल वहां लड़ पड़े, बच्चा बीच में फंस गया। कम से कम वो बच्चे को 3 बार उठा के पटका होगा और बैल उसके ऊपर से 2-3 बार निकल गया। सब वहां खड़े होकर देख रहे, यही पूछे थे किसका बच्चा है, किसका बच्चा है। भीड़ को चीरते हुए एक आदमी आया, उसने उस बच्चे को कंधे पर रखा, दौड़ लगा दी हॉस्पिटल। दौड़ लगाई, हॉस्पिटल गया, उसका इलाज कराया, पट्टी वट्टी टांके वांके करा के लौट के आया। अब वो पूछता भैया किसका है। क्या उदारता उसकी। ये अगर पूछते रहते ना कि किसका है किसका, उसको मर ही जाता बेचारा वो तो बच्चा। 3 साल के बच्चे में कितनी जान। उदारता होना चाहिए। पर द्रव्य पर लोगों के प्रति तो हो, कम से कम रिश्तेदारों के प्रति तो होना ही चाहिए। ये जीवन जीने की कला बता रहा हूं आपको मैं, जीवन जीने की कला बता रहा हूं। जिसका उदार चित्त है वो विश्व में हर किसी के प्रीति का पात्र बनता है। अपना हाथ ऐसा करना, हिलाना एक बार जरा ऐसे, जितना ये जो हिस्सा है ना, वो डॉक्टर साहब सुनो, आ जाओ डॉक्टर साहब, जितना ये जो हिस्सा है बेटा, दिल इतना बड़ा होता है, इससे बड़ा दिल नहीं होगा, जिसका जितना हाथ उससे बड़ा दिल होगा, बीमार हो जाओगे। ये जो कलाई हिल रही ना इतनी, जिसका जितना होगा ये, इससे 1 सेंटीमीटर 1 मिलीमीटर ही बड़ा होगा तो बीमार, इससे छोटा हो गया तो बीमार। इतना दिल रहता है हर व्यक्ति का। लेकिन मेरा मानना है हाथ भले ही छोटा रह जाए लेकिन दिल बड़ा होना चाहिए। जिसको जरूरत हो, जो कोई दुखी हो, तब उसका सहारा बन जाओ, इससे बड़ी क्या उदारता। कठिन है, बहुत कठिन है। ये कहना बहुत सरल है और उदार बनना बड़ा कठिन है। जब कोई बोले हमारी मदद के लिए आ जाओ, तब तुम चल के जाओ, कठिन है। और उसकी मदद मांगने के पहले चले जाओ, और कठिन है। बोलो आ जाओ बेटा, 5-10 हजार रुपये की क्या कीमत डॉक्टर अपूर्व के लिए? कोई बड़ी बात नहीं है 5-10 हजार रुपये। क्यों भाई ओजस, इतने की तो तुम लोग मोमोज खा लेते हो बेटा, सुन रहे कि नहीं? इतने का तो तुम्हारी दुकान से पुराने डिब्बे निकल जाते हैं पर डे के, खाली कार्टून्स। बेटा 500 हजार की तुम्हारे लिए कोई कीमत नहीं। लेकिन वो जो वृद्ध आश्रम पर गए थे ना, अनाथ आश्रम गए थे ना बेटा, वहां 500 रुपए की घर से खिचड़ी बना के ले जाओ और अपने हाथ से पैकेट में एक मीठे का डिब्बा दे के आओ कि पैर छू करके दादाजी जय जिनेंद्र, जय जिनेंद्र, हमको आशीर्वाद दें, हम तरक्की करें। एक मिठाई का डिब्बा दे के आओ। कुछ नहीं हो, हर महीने जन्मदिन मनाओ, हैप्पी बर्थडे सहज सागर जी बोलते हैं। कब जन्मदिन आता तुम्हारा? बस 28 दिसंबर, 28 जनवरी, 28 फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, हर दिन हर महीने जाओ। बोले आज मैं 11 साल 1 महीने का हो गया, मैं 15 साल 6 महीने का हो गया, हमारे तरफ से मिठाई। तुम्हारी वो 500 रुपए की मिठाई उनके चेहरे में जो खुशी देके जाएगी वो करोड़ों से सस्ती नहीं, बहुत महंगी है। वो जो खुशी देके जाएगी उनके चेहरे पर कोई कीमत नहीं। करो ना, कर सकते कि नहीं? मंदिरों में करोड़ों की बोली लेना, मंदिर में करोड़ों रुपयों की बोली लेना बड़ी बात नहीं है, लेकिन किसी के जीवन में खुशी देना बहुत बड़ी बात है। ऐसे भी लोगों को मैंने देखा भैया, निर्दयी जैन, लेकिन जैन नहीं, धर्म के प्रति कोई अभिरुचि नहीं है। एक जगह मंदिर बन रहा था भैया, दर्पण भैया, बड़ी स्थिति कमजोर थी वहां गांव के लोगों की, फिर भी जैन मंदिर बनाना है। 25 घरों वालों ने मिल करके जगह खरीदी मंदिर के लिए और 1-2 लेंटर डाल लिए। अब बोले महाराज जी हमारे पास पैसे नहीं बचे महाराज जी, अब हम क्या करें, हमको तो मंदिर बनाना है। तो जो संघ में ब्रह्मचारी थे उन लोगों ने वेदी और मूर्ति दी।
ठीक है कि अपन भगवान और वेदी अपन लोग मिलके रखेंगे। और उसने बोला महाराज जी फर्श की व्यवस्था हम लोगों ने कर ली है, वो भी हम कर लेंगे, शिखर बनवा दो आप बस। और एक व्यक्ति को मैंने बुलाया, मैंने कहा भैया इनके मंदिर में शिखर बनना है, आप देख लो। मान लो वो व्यक्ति कितने कमाता था, वो ऑफिस जाए नहीं जाए, फैक्ट्री जाए नहीं जाए, 1 करोड़ रुपए महीने के उसके नेट आते थे। तेल का काम, कितने करोड़ नेट। मैंने कहा शिखर बेटा, बोले महाराज जी शिखर बनवा दो, एस्टीमेट लिया, बोले 1.5 लाख के आसपास का शिखर बनेगा मंदिर। हाँ महाराज जी हो जाएगा। बाहर आया, कहता बेटा ले 11,000 रुपये रख ले, फिर देखते हैं। उसने 11,000 वापस कर दिए। बोले अंकल हम चंदा लेने नहीं आए, हमारी इच्छा शिखर बनाने की। 15 मिनट बाद, कितने मिनट बाद? 15 मिनट बाद पंचकल्याण के पट उद्घाटन की बोली हुई। अगले ने 2.75 लाख रुपए की बोली ली, क्योंकि नाम हो रहा ना, वहां पब्लिक देख रही है ना। फिर शिखर चंद जी हैं आगरा के, उनकी किसी से खबर मिली, उनका नाम शिखर है और उन्होंने सिर्फ शिखर शिखर बनवाए हैं। उनको खबर करी बच्चों ने, अंकल हमारे यहाँ गांव में शिखर बनना है। वो वहां मौके पर आए, उन्होंने देखा कि वास्तविकता में जरूरत है, पंडित लेकर के आए, शिलान्यास किया, कारीगर लेकर के आए, शिखर बनवाना चालू किया और बोल दिया बेटा जो बिजली और पानी लगे इसका बिल भेजना, वो भी मैं ही दूंगा। और वहां उनने कोई नाम नहीं लिखवाया कि शिखर चंद जी ने शिखर बनवाया। आगरा के हैं, 108 का नियम था उनका, ज्यादा ही हो गए होंगे। सोचो आप कितनी उदारता। आज के समय तो व्यक्ति एक बार कुछ कर दे मदद, 300 बार बोलता है कि तुम्हारी मदद की थी, तुम्हारी मदद की थी। उदार बनो, ये जीवन जीने की पहली कला। कम से कम अपने रिश्तेदारों के प्रति तो उदार बन जाओ, दोस्तों के प्रति उदार बन जाओ, जीतू उदार बन जाओ। कोई गरीब बेचारा बोले भैया भूख लगी है, उसको घर के बैठा बाहर बैठा के खाना खिला देना, दे मत देना, खिला देना वहीं बैठा के, भैया खाओ। अरे जीवन जीने की कला है, रिश्तेदारों के प्रति उदार बन जाओ। दूसरी बात, जो आपके अपने हैं उनके प्रति उदार तो रहना है, जो आपके अपने नहीं पराए हैं उनके प्रति दया का भाव रखो। उनके प्रति जो पराए हैं उनके प्रति दया का भाव तो रखो। दया है ही नहीं तुम्हारे पास। कोई मर रहा है, तड़प रहा है, कोई मतलब ही नहीं है परमेश्वर सागर जी आज के समय व्यक्ति को। हॉस्पिटल जाओ तो पहले बोलेगा पर्चा बनाओ, पैसा जमा करो। बोले भैया वो डॉक्टर साहब मर जाएगा, और उससे हमें कोई मतलब नहीं है, पर्चा बना के लाओ। ये कोई धर्म है? पर के प्रति दया तो रखो।
देखो भाई अनुज, एक अच्छी बात बोलता हूं, जैसे भाव तुम अपने प्रति रखते हो ऐसे अगर पर अन्य जीवों के प्रति भी रखोगे, सच मानना एक दिन आएगा लोग तुमको भगवान जैसा पूजेंगे। दया होना चाहिए, दया। माँ आप लोग दया करते कि नहीं? नहीं करते। अगर आप साड़ियां पहने हो हैं बहुत सारी, किसी को दे दो, जो गरीब हो उसको दे दो ना, कम से कम उसके तो तन ढकने के काम आएगा। कुछ नहीं होगा तो आपकी पुरानी साड़ी से अपनी झोपड़ी तो ढक लेगा, लेकिन देना उसको जो दया का पात्र हो, हर किसी को मत देना। पर मैं दया करना है बहुत बड़ी कला है, ध्यान रखना। आपने अगर किसी की हेल्प की है, दया की है, लौट के वो आपकी कई गुना अधिक मदद करेगा। तुमने दया नहीं करी, मदद नहीं करी, तुम्हारी भी कोई मदद नहीं करेगा, कोई नहीं करे। दया करना कितना कठिन है। और वहां जब जहां नाम ना हो, भैया एक जगह तो मैंने कार्यक्रम देखा, जैन समाज का कार्यक्रम, सोशल ग्रुप्स होते ना बहुत सारे, बोले जो जैन समाज के गरीब लोग हैं उनको मशीन और हाथ ठेले दिए जाएंगे। महावीर जयंती पे आपने होते क्या? बिल्कुल भरे मंच में उसको ऊपर स्टेज में बुला करके सिलाई मशीन दे रहे हैं, हाथ ठेले दे रहे हैं। ये कोई दया नहीं, पाप है। तुमको दया है उसे घर जाके चुपचाप दे के आओ, उसकी बेइज्जती मत कराओ। 4 बिस्किट के पैकेट ले जाएंगे हॉस्पिटल, 20 फोटो खिंचाएंगे, पेपर में डालेंगे, आज हम लोग हॉस्पिटल गए थे। अरे तुमको अगर दया है तो छुप के करो, दान और दया छुप के की जाती, छपा के नहीं की जाती। समझ रहे? चैरिटी करो, दया करो, छुपा के करो, दिखा दिखा के नहीं करो। सुरेश जी सुन रहे क्या? जो दिखा दिखा के कर रहे हैं कुछ नहीं, उसने कैश करा लिया, कैश। देखना अनुज, कोई दान दे, बोली ले, और 20 बार नाम बुलवाए, 25 बार बोलना, सुनो 25 बार बोलना और बोलते रहना। क्यों? तुमने भैया पूरा कैश करा लिया अपना, तुमने लाख रुपए दिए और 25 बार नाम बुलवाया, तुम्हारा पूरा कैश हो गया है, आगे कुछ कैरी फॉरवर्ड नहीं होगा। इसलिए पर के प्रति दया, ये जीवन जीने की कला। और तीसरी विशेष बात, हो सकता है आपको विपरीत लगे लेकिन नीति है, दुर्जनों के प्रति थोड़ी सख्ती रखें। जो दुर्जन प्रवृत्ति के लोग रहते हैं उनसे थोड़ा नेचर में हार्ड रहें। ये जीवन जीने की कला ही तो वो चढ़ जाएगा आपके ऊपर।
पोलाइट जितना रहना उतना रहें, जितना हार्ड रहना उतना हार्ड भी रहें। माँ, दुर्जन लोगों को पहले पहचान लो, फिर उसमें सख्ती बरतना। घर में बाई I, उसने कहा बेबी जी, बहन जी, मालकिन साहब 500 रुपये दे दीजिए, 1000 रुपये दे दीजिए, हमें ज़रूरत है, अगले महीने काट लेना। आपने दिए, वो 6 दिन के लिए गायब। दुर्जन के साथ सख्ती बरतना, और दुर्जन के साथ सख्ती नहीं बरतोगे तो वापस चढ़ के आएगा। चाणक्य की नीति में एक बात लिखी है कि चाणक्य की जीवन कथा में विदेशी राज्यों ने, देशों ने आक्रमण किया भारत पर। चंद्रगुप्त मौर्य पूरे भारत के अखंड शासक थे। एक ही बस समय बचा था आखिरी, जब पूरे भारत को अखंड करके उन्होंने शासन किया था। अखंड शासक कौन? चंद्रगुप्त मौर्य। और बगल का देश चाइना, उसने भारत के ऊपर हमला कर दिया। चंद्रगुप्त मौर्य और चाणक्य की नीति कौन बच पाता? क्षण भर में परास्त हो गए और उसके राजा को बंदी बनाया। वो कहता मुझे छोड़ दो, छोड़ दो। उनको पता है कि दुर्जन है। उन्होंने कहा शक्ति भर तो अभी नहीं छोड़ना, राजा भी रखो अंदर इसको, 5-7 दिन भूखे रखना अभी तो उसको, इतना भोजन देना कि मरे नहीं। शक्ति की। उसके बाद बोला एक शर्त पे छोड़ेंगे, तेरी कोई बेटी है? बोले हाँ। उसकी शादी चंद्रगुप्त से करो, फिर तुमको छोड़ेंगे। चंद्रगुप्त कहता भैया अपने को नहीं करना। बोले नहीं नहीं करना पड़ेगी तुमको, करो करो। शादी कराई। एक दिन चंद्रगुप्त पूछता है भैया उसकी बेटी से अपना क्या लेना देना था, उसके संस्कार अलग हैं। बोले नहीं सुनो, और बोले उसका बेटा राजा भी नहीं बनेगा, विद कंडीशन शादी करना है। कर दी शादी। बोले क्यों की? बोले अब दोबारा आक्रमण नहीं करेगा, हर महीने भेंट भेजता है, कुंवर साहब हैं। दुर्जन के साथ सख्ती रखो, और दुर्जन के साथ सख्ती नहीं रखोगे वो तुम्हारे स्थान को ही दूषित कर देगा। अरे जब शल्य क्रिया करते हैं, कहीं से कांटा फोड़ा आदि निकालते हैं, पस निकालते हैं, तो उसको पूरा निकालते खरोंच खरोंच के। क्यों? दुर्जन है, सख्ती रखो। आप लोग चिल्लाते ना मत करो साफ, मत करो साफ, लेकिन वो टिंचर डेटॉल लेकर के पूरा घिसते कि नहीं? डॉक्टर साहब बोलो ना, पूरा साफ करते कि नहीं? अच्छा वो चिल्लाता है कि नहीं रहने दो रहने दो अब मत करो, फिर भी तुम पूरा साफ करते हो कि एक दाना भी कहीं पस का ना रह जाए, दूसरी पस बन जाएगी। पूरा क्लीन करते हो। क्यों? दुर्जन के साथ घाव जैसी शक्ति रखना चाहिए।
चाणक्य की एक कथा आती है कि वो उसके गुरु ने देखा कि एक बच्चा जमीन को खोद के पेड़ काट रहा है। बोले भैया क्या कर रहे हो? बोले पेड़ काट रहा हूं, दिख नहीं रहा क्या? बोले क्यों काट रहे हो? अरे ऊपर ऊपर का काट तो क्यों पूरा कर रहे हो अलग? बोले 3 बार कांटा लग चुका है इससे, बोले अब जड़ से अलग कर रहा हूं ताकि किसी और का भी लगे ही ना। दुर्जन के साथ शक्ति, उसकी हिंसा नहीं करना। अपन जैन है, हिंसा नहीं करना, लेकिन शक्ति जरूर रखना। शक्ति यानी अनुशासन। थोड़ा प्रमेय सागर जी उस पर दबदबा बना के रखना, वरना वो तुम पर हावी हो जाएगा। इसमें आएगा भी। और पत्नी के साथ कैसे रहना चाहिए, पति के साथ कैसे रहना चाहिए, कल बताएंगे, अभी नहीं बताएंगे। सस्पेंस बने रहना चाहिए। समझ रहे आप मैं क्या कह रहा हूं? जीवन जीने की कला सिखा रहा हूं। थोड़ी शक्ति रखो दुर्जन के साथ, थोड़ी शक्ति रखो। जो व्यक्ति आपके जीवन में हानि पहुंचाए थोड़ा तेज चलो उसके साथ, वरना वो लौट के फिर हानि देगा। अगर कोई मुझसे बात करे दर्पण भाई कि युद्ध आप कैसा करते, अगर मैं युद्ध की भूमि में होता तो मैं कैसा युद्ध करता, मैं आपको बताता हूं। मौका सामने वाले को भी मिलता है और आपको भी मिलता है, तो पहला मौका उसको दो, क्योंकि हथियार तो लिमिटेड होते हैं ना, बुद्धि तो लिमिटेड होती है ना, अनलिमिटेड थोड़ा ना है। उसको तीर चलाएं तो उसको मारने दो, सिर्फ अपनी रक्षा करना। जब उसके हथियार अस्त्र शस्त्र खत्म हो जाए तब तुम तीर छोड़ना। 100 बचना नहीं चाहिए, उसको लगे नहीं एक भी, लेकिन उसके पास जो भी चीजें सब खत्म हो जाए। रथ तोड़ो, उसका झंडा तोड़ो, उसका चका तोड़ो, उसका कवच तोड़ो, उसका मुकुट निकाल दो, फिर 100 तीर और छोड़ो जो उसके आजू बाजू लगे, वो सब सफेद झंडा दिखाए, तब उसके बाद 400-500 और छोड़ना, उसको लगे नहीं, वो मरे नहीं। शक्ति बरतना। क्यों? उसके खून में डर बैठना चाहिए कि इस व्यक्ति से पंगा नहीं लेना है। ये दुर्जन के साथ शक्ति नहीं बरतोगे तुम्हारे ना तीर्थ क्षेत्र बचेंगे, ना गुरुजी बचेंगे, ना तुम्हारा धर्म बचेगा, ना तुम्हारा घर बचेगा। मैं आपको विपरीत नहीं सिखा रहा, jain Muni हूं। अहिंसा तो रखना लेकिन शक्ति भी रखना। माँ बच्चों के साथ शक्ति रखते कि नहीं? उनको तो मीठा बहुत पसंद होता है बच्चों को। जब रक्षाबंधन आता है तो गुजिया बनते हैं, आपके यहाँ बनते हैं क्या? तो बच्चों को गरम गरम तो बहुत अच्छे लगते हैं, माँ एक और दे दो, माँ एक और दे दो। फिर आप कहते हो रुको अभी बेटा, कीड़े काटेंगे बाद में। सच है, शक्ति बरतते हो, छुपा के रखते हो कि मिल ना जाए उसको डिब्बा।
पंडित जी शक्ति रखो, शक्ति नहीं कह रहा हूं, शक्ति रखो, अपने ऊपर शक्ति रखो। कितने दिन हो गए, कहाँ थे? घर गए थे। घर, आप घर गए थे, घर के लोग यहीं आए हैं। घर जाते तो यहां नहीं आते, मोक्ष चले जाते। जीवन जीने की कला, जीवन जीने की कला। अगर इन तीन बातों को आप समझ गए तो चौथी बात समझ में आएगी। तीन बातें समझ में आ गई ना? अपने परस्पर संबंधियों के प्रति बोलो उदारता, परायों के प्रति दया, और किसके प्रति शक्ति? दुर्जन के प्रति शक्ति रखना। अरे कहते ना, जो कपड़े में दाग गहरा लग जाए तो ऐसे नहीं जाता, बड़ा मुश्किल से जाता, घिसना पड़ता है वो। अगर त्रिफला के दाग लग जाए तो कैसे जाते हैं? बहुत घिसना पड़ता तब जाते हैं। यही तो चीज समझाना है आपको, बस यही चीज समझाना है। जैसे कठिन दागों के लिए आप करेले के लिए दो बार खटाई से धोते ना, ऐसे दुर्जन मिले तो शक्ति रखना पड़ती है। लेकिन हिंसा नहीं करना, उसके जीवन का कोई घात ना हो, लेकिन उसको शिक्षा जरूर मिले। मैं बहुत क्षमावान हूँ दर्पण भाई, हम हर किसी को हेमंत भाई क्षमा कर देते हैं, लेकिन बिना शिक्षा दिए क्षमा नहीं करते, ताकि अगली बार किसी को परेशान ना करे। कहते हैं कि ज्यादा आपने अगर किसी व्यक्ति को सहा है तो तुमने उसको बढ़ावा दे दिया है। राम ने बढ़ावा नहीं दिया, और राम ने यह भी नहीं कहा हाँ ले जाओ सीता ले जाओ, हम दूसरी शादी कर ले रहे हैं। बोले ऐसे कैसे? बोले रुक, अभी मेरी उठाई कल किसी और की उठाएगा, चलो उसको ही उठाते हैं। शक्ति बरतना पड़ेगी दुर्जन के साथ, शक्ति। वहां आप हाथ नहीं जोड़ सकते भैया, वो राम जाते ना रावण के पास, एक्चुअली आपसे गलती हो गई सर, आप हमारी पत्नी को उठा लाए हैं, वापस कर दीजिए ना। मिल जाती वापस, ऐसे मिल जाती। अरे ये और निपट जाते। एक तो मैंने भारत का केस सुना रहा हूं आपको मैं। एक व्यक्ति व्यापार के लिए आता था किसी के यहाँ, तो उसकी पत्नी, उसका बेटा और 8 लाख रुपए लेके भाग गया। कपड़े का व्यापारी था, उसकी पत्नी और उसका पैसा और बेटा, रेडीमेड सब कुछ है, कंप्लीट लेके आ गया वो। किसी ने बताया भैया गांव के बाहर, अपने शहर के बाहर इस कॉलोनी में किराए से रहता है वो, जाके लेके अपनी पत्नी को। अरे नहीं नहीं बोले, वो बहुत मारेगी बोले।
किसके लिए कह रहा है? पत्नी के लिए कह रहा है कि पत्नी मारेगी। अरे जो अपनों के साथ शक्ति नहीं बरतता भैया वो दिशाविहीन हो जाते हैं। घोड़े की भी लगाम कस के रखी जाती है, नहीं तो एक्सीडेंट पक्का है। गाड़ी में भी ब्रेक लगा के रखा जाता है। शक्ति है, शक्ति, शक्ति करके रखना, तब जाकर के कहीं अप्रमित सागर जी परिवार, घर, समाज, राष्ट्र, देश, धर्म, मोक्ष मार्ग चल पाएगा, पर न चल ही नहीं पाएगा। कोई कल के दिन आपके मंदिर परिसर में बैठ करके जीवों के टुकड़े करे तो क्या बोलोगे आप? शक्ति नहीं बरतोगे तो गए तुम। तुम्हारे क्षेत्र इसलिए तो जा रहे हैं क्योंकि आप शक्ति नहीं बरतते। क्या करना? दर्पण भी बोलते अपने महावीर नगर 2 की धर्मशाला अच्छी है, हमें क्या करना गिरनार जी की और चौपड़ा कुंड की धर्मशाला से? टूट रही तो टूट जाए, हमको क्या करना, हमारी तो बहुत अच्छी है, हमने तो अभी 5 करोड़ रुपए लगाए। अरे भैया आपने 5 करोड़ लगाए, बहुत अच्छी बात है, लेकिन तुम 5 नहीं 500 लाख करोड़ खर्च करके भी शिखर जी और गिरनार जी ऐसा पर्वत नहीं ला सकते। शक्ति रखना, आपका समय हो गया भाई। नहीं तो अभी अप्रमेय सागर जी बोलेंगे 15 मिनट तक हमने समझाया कि समय के पाबंद रहे, और यही देखो भैया, क्यों सहज सागर जी? सहज सागर जी बोले भैया उन्होंने इतने अच्छे से कहा था समय के पाबंद रहो, हमारा उपवास है, जल्दी करो। दुर्जन के साथ अप्रमेय सागर जी अगर शक्ति नहीं रखोगे, घोड़े की लगाम की तरह वो मिटा देगा। दुर्जन की ऊपर शक्ति रखो। और रही बात उदारता की, तो खुद के प्रति उदार रहो और खुद के प्रति भी शक्ति रखो, खुद के प्रति भी दया रखो, तब काम बनेगा। ओ भाई चिंटू सुन रहे कि नहीं? जो तेरे परिणाम जब होटल में खाना खाने के हो तब शक्ति रखना कि दुर्जन परिणाम है, नहीं नहीं चल चौकी में शांति से खा। बोलो अब महाराज जी आपको तो सब अच्छे से खिलाते हैं, फिर उसके बाद हम क्या बताएं हमारे साथ क्या बीतता है। कोई बात नहीं बेटा, बुरे दिन आते तो अच्छे दिन भी आते। नहीं तो मोरा जी की गिल की याद रखना, आर्यन से पूछना बेचारा सागर मोरा जी भैया वहां चातुर्मास हुआ, शाम को रोज गिलकी मिले, रोज गिलकी, रोज गिलकी, रोज गिलकी। वो एक दिन मुझसे आके कहता महाराज जी मेरे पेट में गिलकी का तो पेड़ ही हो गया है, क्या करूं? बोले आप बताओ। मैंने कहा मैं तो आजीवन त्याग कर दी। बोले मैं भी कर दूं? मैंने कहा रोटी अकेली खाना पड़ेगी, रोक।